नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मानवी ठाकुर और आप देख रहे हैं Khabar चौबीस Express. आइए अब बढ़ते हैं आज की खास खबरों की ओर। महाराष्ट्र भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Chandrashekharbawankule ने बुधवार को कहा कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को विधानसभा चुनावों के लिए सीट बंटवारे के संदर्भ में त्याग करने के लिए तैयार रहना चाहिए, जैसा कि भाजपा ने गठबंधन को बरकरार रखने के लिए किया है। निर्वाचन आयोग द्वारा एक दिन पहले दो सौ अट्ठासी सदस्यीय महाराष्ट्र विधानसभा के चुनाव के लिए तारीखों की घोषणा किए जाने के बाद बावनकुले की ये टिप्पणी आई है। आपको बता दें कि महाराष्ट्र में बीस नवंबर को चुनाव होंगे और मतों की गिनती तेईस नवंबर को होगी। बावनकुले ने नागपुर में एक समाचार चैनल को बताया, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को निश्चित रूप से खुले दिमाग से काम लेना चाहिए और त्याग करने के लिए तैयार रहना चाहिए। हमने भी गठबंधन को बनाए रखने के लिए त्याग किया है। ये स्पष्ट है कि भाजपा का लक्ष्य उन सीटों पर चुनाव लड़ना है जो पहले हमारे पास थी। उन्होंने कहा कि गठबंधन में प्रमुख पार्टी होने के नाते भाजपा के लिए अधिक सीट की मांग करना स्वाभाविक है। उनसे पूछा गया कि क्या केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कथित तौर पर कहा था कि भाजपा ने शिंदे के नेतृत्व वाली शिवसेना के साथ गठबंधन करते समय मुख्यमंत्री पद का त्याग किया। इस पर बावनकुले ने कहा, मुझे नहीं पता कि केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने शिंदे से क्या कहा। ये सच है कि मुख्यमंत्री सर्वोच्च पद रखते हैं और सरकार का प्रतिनिधित्व करते हैं। उन्होंने कहा कि उन्होंने शिंदे से आग्रह किया है कि बड़ी पार्टी होने के नाते भाजपा को सीट बंटवारा में अधिक सीट मिलनी चाहिए। भाजपा नेता ने कहा कि ये आकलन कर पाना मुश्किल है कि किसने सबसे अधिक त्याग किया है। बावनकुले ने कहा, मुख्यमंत्री के तौर पर वे विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए ज्यादा सीट की उम्मीद कर सकते हैं। हालांकि गठबंधन के भीतर तनाव के साथ चुनाव में उतरना संभव नहीं है। हमारा रुख ये है, हमें उन सीटों पर चुनाव लड़ने का अधिकार होना चाहिए जिन पर हमने पहले जीत हासिल की है। उन्होंने कहा कि सिर्फ संख्या के लिए अधिक सीट की मांग करने का कोई मतलब नहीं है। बुधवार को नई दिल्ली में होने वाली भाजपा नेताओं की बैठक के एजेंडे को बारे में पूछते हुए बावनकुले ने कहा, हम उम्मीदवारों और उन सीट पर चर्चा करेंगे जिन पर हम चुनाव लड़ना चाहते हैं। कुछ सीट ऐसी हैं जिन्हें हम दो हज़ार उन्नीस के विधानसभा चुनावों में मामूली अंतर से हार गए थे। उन्होंने कहा कि आज की बैठक में शिंदे की अगुवाई वाली शिवसेना और उप मुख्यमंत्री अजित पवार की अगुवाई वाली राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी द्वारा जीती गई सीटों पर कोई चर्चा नहीं होगी। उन्होंने कहा कि भाजपा ने महाराष्ट्र के लिए विस्तृत सर्वेक्षण कराया है और इसके आधार पर दिल्ली में चर्चा होगी। गठबंधन सहयोगियों के साथ कुछ सीट की अदला बदली की संभावना पर बावनकुले ने कहा, हम शिवसेना के साथ कुछ सीट की अदला बदली पर विचार कर सकते हैं। इसके अलावा भाजपा और एन सी पी दोनों के पास मजबूत उम्मीदवार हैं। एन सी पी ने दो हज़ार उन्नीस के विधानसभा चुनावों में हमारे खिलाफ चुनाव लड़ा था, इसलिए हम इस मामले में अंतिम निर्णय लेने के लिए और समय चाहिए। वहीं कामठी विधानसभा पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि मैंने दो हज़ार चौदह में कामठी विधानसभा सीट से जीत दर्ज की थी, लेकिन पार्टी ने मुझसे कहा कि मैं दो हज़ार उन्नीस का चुनाव नहीं लड़ूं। मैं पिछले कुछ समय से भाजपा प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर काम कर रहा हूं। मुझे चुनाव लड़ना चाहिए या नहीं, इस पर अंतिम फैसला पार्टी करेगी। कामठी सीट पर भाजपा ही जीतेगी, चाहे उम्मीदवार कोई भी हो। इस अंक में फिलहाल इतना ही। अगले अंक में फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार।